नमस्कार, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel agri expert Asind में। तो आज हम बात करने वाले हैं मक्का के एक नए इंसेक्ट Fall Army Worm के बारे में। ये मक्का का सबसे बड़ा दुश्मन कहा जा रहा है, मक्का में सबसे ज़्यादा नुकसान पहुंचाने वाला कीट कहा जा रहा है। तो आज हम बात करने वाले हैं कि ये कीट क्या है, कहाँ से ये कीट आया है और कितना ये नुकसान पहुंचाता है और हमें इससे बचने के लिए क्या-क्या उपाय करने चाहिए। तो शुरुआत करते हैं हम इस वीडियो की कि किस इस कीट को क्या कहा जाता है, ये कहाँ से आया है। तो इस कीट का जो मुख्य नाम है Fall Army Worm है और ये जो आया है इसका जो उत्पत्ति स्थान या जन्म स्थान माना जाता है ये अमेरिका माना जाता है। अब बात करें कि इसकी जो मुख्य आदत है खाने की वो किस वंश के या किस प्रकार के पौधे खाता है, तो ग्रेमिनी कुल के पौधे यानी मक्का, ज्वार, बाजरा, गेहूँ, जौ, जई, इस तरह के जो पौधे हैं उनको ये खाना पसंद करता है। लेकिन अगर ये पौधे इनको नहीं मिलते हैं तो वैज्ञानिकों का ये कहना है कि ये अस्सी प्रकार की अन्य फसलों को भी खाकर ये जीवित रह सकता है। यानी ये किस प्रकार का पौधा जो कीट है ये बहुभक्षी प्रकार का कीट है, इसे कुछ भी मिलेगा ये अपना अपने जीवन निर्वाह कर सकता है। अब हम बात करते हैं कि इसका जो फैलाव है ये कितना जल्दी होता है, ये अमेरिका से इंडिया कितना जल्दी आया और इंडिया से राजस्थान और उसके बाद में पूरे भारत में ये कितना जल्दी फैला, उसके बारे में हम बात करेंगे। हम बात कर रहे थे कि ये जो इसका उत्पत्ति स्थान है ये अमेरिका है, लेकिन ये यहाँ से कहाँ आया सबसे पहले भारत में, ये कर्नाटक नामक स्थान पर आया था। कर्नाटक में एक शिवमोगा नामक स्थान है, वहाँ पर जुलाई दो हज़ार अठारह में कृषि वैज्ञानिकों के द्वारा इसे देखा गया और बताया गया कि ये जो इंसेक्ट है ये Fall Army Worm है और ये मक्का के लिए बहुत ज़्यादा खतरनाक या घातक सिद्ध हो सकता है। इस पर रिसर्च कार्य चल ही रहा था, एक साल का समय निकला था, जुलाई दो हज़ार अठारह में ये आया। जुलाई दो हज़ार अठारह के बाद जब रिसर्च के कार्य चल रहे थे तो ऐसे कयास लगाए जा रहे थे कि इस साल हो सकता है कि स्प्रेड बहुत ज़्यादा हो, लेकिन जितना सोचा था उससे कहीं ज़्यादा गुना ये लगभग दो से ढाई हज़ार किलोमीटर की दूरी तय करते हुए ये राजस्थान पहुंचता है और सदर्न राजस्थान में मेवाड़ के जिलों में यानी चित्तौड़, राजसमंद, उदयपुर और भीलवाड़ा जहां पे मक्का की खेती की जाती है उन स्थानों पर ये पहुंच गया। और पहुंचा कब ये? जुलाई दो हज़ार उन्नीस, यानी एक साल में। जुलाई दो हज़ार अठारह से पहले भारत का कोई भी किसान इसे नहीं जानता था। ये सबसे पहले दो हज़ार अठारह में शिवमोगा में आया कर्नाटका से। तब तक हमारे राजस्थान के किसान ये सोच रहे थे कि हो सकता है दो या तीन साल लगेंगे इसे आने में, लेकिन ये अगले ही वर्ष कहाँ पहुँच जाता है, राजस्थान के मेवाड़ के चित्तौड़गढ़, प्रतापगढ़, उदयपुर जिले में पहुँच जाता है, वहाँ पे जहाँ पे मक्का की खेती होती है। और दो हज़ार बीस में ये पूरे सदर्न राजस्थान में बहुत घातक परिणाम देता है मक्का की फसल को लगभग लगभग ये क्षतिग्रस्त करता है, नुकसान करता है। अब अगर हम बात करें कि ये इंसेक्ट नया आया है तो इसकी पहचान क्या है, क्योंकि ऐसा का ऐसा इंसेक्ट इसमें पहले भी इन फसलों में पाया जाता था। तना छेदक नाम से एक कीट आता था, वो भी लार्वा फॉर्म में या हम अगर हमारी भाषा में बात करें तो लट के रूप में आता है, ये भी लट के रूप में या लार्वी के रूप में आती है। तो अब हम अगर इसके पहचान की बात करें तो आप ऊपर चित्र में देख पा रहे हैं, ये जो चित्र है ये स्टेम बोरर का है, तना छेदक का है। ये बिल्कुल आपको कलर में जो है ब्राउन कलर का दिखेगा, फेयर कलर है इसका, और इसके कुछ दो निशान जो नए कीट के हैं वो इस पर नहीं पाए जाते। क्या निशान है उसकी हम बात करेंगे। अगर हम बात करते हैं इस कीट की कि ये कीट कौन सा है, तो ये कीट Fall Army Worm है। और Fall Army Worm की अगर आप चित्र देख पाएंगे तो चित्र देखिए, आपका जो ये गोला बन रहा है ये इसका मुंह वाला भाग है, और इसके मुंह वाले भाग पर आप ध्यान से देखिए जहां पे गोला बना हुआ वहां पे उल्टे वाई आकार का चिन्ह बना हुआ, उल्टे वाई आकार का चिन्ह बना हुआ है। इसका मतलब ये कीट कौन सा है, ये Fall Army Worm है। अब यहाँ से भी अगर क्लियर नहीं होता है तो आप एक दूसरा क्लियरेंस और कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं, आप इसके उदर या इसके पेट के आठवें खंड पर जहां ये नेक्स्ट गोला बना है इस स्थान पर अगर आपको ये आप ध्यान से देखेंगे आपको चार काले धब्बे मिल रहे हैं। अगर ये चार काले धब्बे बने हुए हैं इसका मतलब भी क्या है, ये Fall Army Worm है। ये इसका पहचान हो गई कि Fall Army Worm. अगर ये दो इसके पहचान के चिन्ह मिलते हैं आप श्योर हो जाइए पक्का ये कौन सा कीट है, ये Fall Army Worm है। उसके बाद अगर हम अगली बात करें कि हमने इस इंसेक्ट को क्या कर लिया, पहचान लिया, तो अब हमें ये पता होना चाहिए कि ये कीट खाता किस स्टेज पे या किस अवस्था पे नुकसान पहुंचाता है। तो इसकी जो मुख्य नुकसानदायक अवस्था है ये इसकी कैटरपिलर, इसकी लार्वा अवस्था या जो चित्र में दिख रही है ये लट अवस्था इसकी सबसे ज़्यादा नुकसान पहुंचाती है। और ये अवस्था छह अवस्थाओं में बदलती है, छोटा फिर उससे बड़ा, फिर उससे बड़ा, फिर उससे बड़ा। इसका जो पूरा जीवन चक्र की अगर हम बात करें तो 60 दिनों में ये अपना जीवन पूरा कर लेता है और 60 दिनों में जो इसका जो वयस्क होता है, उड़ने वाला जो कीट होता है, ये एक रात में 100 किलोमीटर और पूरे जीवन चक्र में ये 2000 किलोमीटर तक चल सकता है। तभी ये कर्नाटका से राजस्थान की जो दूरी है ये एक वर्ष में पूर्ण कर पाए। अब अगर हम इनकी बात करें इनके जीवन चक्र की, तो हर कीट का एक जीवन चक्र है। वयस्क अंडा देता है, वहां से लार्वा बनता है, लार्वा से प्यूपा और फिर वापस वयस्क बनता है। अगर हम इस कीट की बात करें तो मादा जो कीट है वो समूह में अंडे देता है और एक समूह में 100 से 200 अंडे होते हैं और पूरी अपने जीवन काल में जो मादा है वो 2000 अंडे देती है। और अंडे से लार्वा बनने का जो समय है, उष्मायन काल है, ये 2 से 3 दिन का है। अंडे दिए, अंडे से 2 से 3 दिन में छोटी छोटी लटें निकलने लग जाती है। ये लटें क्या करती है, 6 स्टेज में पूरी पूरी बड़ी होती है, उसके बाद प्यूपा बनता है। तो इन पूरी की पूरी 6 स्टेज में जैसे जैसे ये बढ़ती है वैसे वैसे ये अब फसलों को खाने लगती है। जब छोटी अवस्था में होती है कम खाती है, जब बहुत ज़्यादा बड़ी हो जाती है तो ज़्यादा नुकसान पहुंचाती है। तो लार्वा जो है ये छः अवस्था में, और ये छः अवस्थाएं पूरी की पूरी लगभग चौदह दिन में पूरी कर लेती है। कहीं कहीं कंडीशन ऐसी बनती है तो वहाँ पे ज़्यादा दिन लगते हैं, अन्यथा ये चौदह दिन में पूरा का पूरा आपकी फसल को ख़त्म कर देती है। जब तक आप देखते हैं तब तक ये चौदह दिन निकल जाते हैं और ये पूरा का पूरा नुकसान अपनी फसल को पहुँचा चुका होता है। फिर इसके बाद में ये क्या करता है, ये ज़मीन में जाके निष्क्रिय अवस्था में चला जाता है। कितने दिन तक, बारह से चौदह दिन तक ये प्यूपा अवस्था में रहता है और उसके बाद में ये वयस्क बनता है। और वयस्क की जो ज़िंदगी है, यानी जो पंख वाला जो इसके कीट है, ये बीस दिन तक जीवित रहता है। एक रात में सौ किलोमीटर उड़ता है, यानी अगर ये बीस के बीस दिन उड़ता है तो ये दो हज़ार किलोमीटर तक की दूरी ये तय कर सकता है। उसके बाद में ये क्या करेगा, वापस ये इंसेक्ट इन अंडे देगा और ये इनका जीवन चक्र चलता रहेगा। ये हमने थोड़ा सा जाना इनके जीवन चक्र के बारे में। उसके बाद बात करें कि ये नुकसान कौन सी अवस्थाएं करती है, तो जैसे ही अंडे से देने के बाद तीन दिन बाद में लार्वी निकलती है, छोटी लार्वी, वो प्रथम स्टेज, सेकंड स्टेज और तीसरी स्टेज, ये तीनों के तीनों जो क्या हैं पत्ते को खुरचना चालू कर देते हैं, खुरच कर खाते हैं। फिर क्या करते हैं, कुछ हद तक छेद बनाते हैं। ये छेद गोल भी हो सकते हैं, आयताकार आप फोटो में देख पा रहे हैं, ये इस प्रकार के छेद बनाते हैं। उसके बाद जैसे ये और बड़े होते हैं तो ये क्या करते हैं, मक्का का जो पोटा होता है, जो मेन इसका तना होता है, उस पोटे में ये घुस जाते हैं और वहाँ पर घुसकर ये पूरा का पूरा उस पोटे को ख़राब कर देते हैं और वहाँ पे इस इनका जो मल निकलता है उससे दुर्गंध फैलती है, जिससे दाना तो आपको वैसे ही नहीं मिलेगा, लेकिन जो चारा है उसको भी ये ख़राब कर देते हैं। उसके बाद हम बात करें कि ये फसल किस अवस्था पे नुकसान पहुंचाना। बहुत बार होता है कि छोटी जब फसल होती है तो नुकसान ज़्यादा पहुंचाता है, बड़ी होने के बाद नहीं पहुंचाता है। लेकिन अगर इस कीट की बात करें तो ये आपके 10 दिन की क्रॉप से लेकर जब तक आपके भुट्टे निकलते हैं तब तक आपकी इस फसल को नुकसान पहुंचाता है। आप देख पाएंगे पहला जो पिक है उसमें छोटी अवस्था में इंसेक्ट नुकसान पहुंचा रहा है। उसके बाद घुटनों तक की जब अवस्था है तो कृषि विशेषज्ञों की टीम के द्वारा और किसान की मौजूदगी में इसका सर्वेक्षण कर किया जा रहा है कि किस हद तक इसमें इंसेक्ट लगा है या इस कीट का इसमें प्रभाव देखा गया। उसके बाद में आप लास्ट पिक में देख पाएंगे भुट्टा जब लगा हुआ है उसमें भी इस इंसेक्ट ने, तो ये हम ये आइडिया लगा सकते हैं कि ये कीट लगभग लगभग हर अवस्था में नुकसान पहुंचाता है। अब जब हर अवस्था में नुकसान पहुंचाता है तो हमें इसका प्रबंधन करना है। प्रबंधन शुरुआत से हम लेकर चलते हैं तो प्रबंधन कर पाएंगे। अगर हम इस वर्ष की बात करेंगे, क्योंकि हमने सब जगह फसल बुआई हो चुकी है, इस इंसेक्ट को देखा गया है बहुत हद तक, अब हम रासायनिक उपचार कर सकते हैं। लेकिन हम बात करेंगे प्रबंधन की, यानी हम अगले वर्ष भी अगर इसका उपाय देखें तो हम शुरुआत से लेके चलें। हम अगर पहले से लेके चलेंगे तो इस इंसेक्ट का जो प्रभाव है, इस कीट का प्रभाव किसान भाइयों हमारी फसल पर कम मिलेगा। क्या क्या करना चाहिए हम उसके बारे में हम बात करेंगे। हमने गर्मी की गहरी जुताई करनी है। आप ये देखिए कि अगर आप गर्मी की गहरी जुताई करते हैं तो जितने भी कीट के या कीड़ों के अंडे जो होते हैं वो सारे के सारे उस धूप में समाप्त हो जाते हैं। छोटी-छोटी अगर लार्वी या लट भी है तो वो भी समाप्त हो जाती है। तो ऐसे में आप क्या जितना नुकसान होना था उसका 60% या 60 पैसे आपका नुकसान कम हो गया। उसके बाद क्या करें, आप पक्षियों के बैठने की स्थान बनाएं, यानी जो टी आकार की जो खपच्चियाँ होती है या आप डन लकड़ी से भी बना सकते हैं, उनको आपको 4-5 ऐसी खपच्चियाँ एक खेत में लगानी चाहिए। उससे क्या होता है कि वहाँ पे पक्षी आते हैं और पक्षी उन लटों को या लार्वी को अपने भोजन के रूप में ग्रहण करते हैं। इनका प्रमाण हम जब खेती बुआई करते हैं तो उनके पीछे पीछे पक्षी चलते हैं, वो जो अंदर से जितने भी लार्वी निकलती है उनका उपयोग करते हैं। तो ये हमारे लिए मित्र का काम कर सकते हैं। उसके अगले बाद हम बात क्या कर सकते हैं, हम प्रकाश प्रपंच का उपयोग कर सकते हैं, यानी Light Trap. आप पिक में देख पाएंगे एक लाइट होती है, उसके नीचे एक पात्र होता है जिसमें या तो कोई रसायन या कोई कीटनाशी या केरोसिन से भरा हुआ आ, पानी और उसमें केरोसिन का मिक्सर भरते हैं, जिससे क्या होता है वो इंसेक्ट लाइट से अट्रैक्ट होकर आता है और अंदर की तरफ गिर जाता है। ये कार्य भी आप कर सकते हैं। लेकिन प्रकाश प्रपंच का उपयोग किसान भाइयों तभी करें जब आपके साथ में सभी किसान जितने भी आसपास के खेत के हों एक साथ करें। अन्यथा क्या होगा कि आप एक अपने तो कर लेंगे, लेकिन पास वाले अगर नहीं कर रहे हैं तो वहाँ के भी जो उड़ने वाले कीट हैं वो आपके आ जाएंगे। आप देखिएगा कभी भी अगर हम बारिश ऋतु में या वर्षा ऋतु में जब हम कहीं एक जगह पर अगर हम बल्ब जला लेते हैं तो आसपास के जितने भी एरिया में वो मॉथ या स्लब या जो कीट होते हैं वो एक स्थान पर आ जाते हैं। तो अगर प्रकाश प्रपंच का आप उपयोग कर रहे हैं तो ये आप सुनिश्चित करें कि आपके सभी आसपास के किसान भी उसी समय पर इसको करें। और इसका जो समय है शाम को 7 से 9 बजे या उसके बाद भी आप कर सकते हैं, लेकिन मुख्यतः 7 से 9 बजे तक का समय उपयुक्त रहता है। उसके बाद अगर हम बात करें Pheromone TrAP की, तो Pheromone TrAP का उपयोग भी कर सकते हैं और एक हेक्टेयर में 15 से 20 Pheromone TrAP लगा सकते हैं। ये क्या होता है, पिक में आप देख सकते हैं, ये इस तरह का एक प्रपंच है जिसमें ऊपर मादा कीट की या फीमेल कीट की सुगंध की एक टेबलेट लगाई जाती है, एक ल्यूर लगाया जाता है जिससे मेल या नर कीट आकर्षित होते हैं और वहां पर आकर फंस जाते हैं। तो इससे भी आप प्रबंधन कर सकते हैं। उसके बाद आपने ये सब कुछ कर लिया, लेकिन आप बुआई के समय एक चीज़ और करनी है, हमें क्या करना है, हमें बीज उपचार करना है। अगर आप बीज उपचार कर लेते हैं तो आपकी जो फसल की जो अर्ली स्टेज है या प्रारंभिक अवस्था जिसे हम कहते हैं, 15 से 20 दिन आप सुरक्षा कर सकते हैं। और एक रसायन या एक कीटनाशी आता है साइंट्रानिलीपोल 19.8% और Thiomethexsam 19.8%, ये दोनों मिक्सर टेन टेक्निकल मार्केट में अवेलेबल है। और इस दवा का 1 किलो बीज अगर आप बुआई कर रहे हैं तो 4 से 6 एम एल इसकी मात्रा ले सकते हैं। अब जितना बीज है उसके हिसाब से आप गुणा करके इसको बढ़ा सकते हैं। इससे आप उपचारित करके अगर आप बुआई करते हैं तो आपकी जो फसल है 15 से 20 दिन तक सुरक्षित रहेगी। उसके बाद आपने ये कर लिया, उसके बाद में आपको क्या करना है, रसायनों का उपयोग करना है। अगर खड़ी फसल में भी आपको दिख रहा है कि इसमें ये नुकसान कर सकता है तो आप इस पिक में देख पाएंगे, यहाँ पे आपको ये दिख रहा है हल्का सा बारीक नमकीन के दाने नुमा एक दवा या टेक्निकल ईजाद हुई है और इस टेक्निकल का नाम है Immmectin Benzoete. ये फाइव एस जी या फाइव परसेंट के नाम से मार्केट में अवेलेबल है। अलग-अलग कंपनीज का व्यापारिक नाम अलग-अलग हो सकता है, लेकिन टेक्निकल नाम जो है Immmectin Benzoete के नाम से ये मिलता है। अब अगर इसकी बात करें कि इस रसायन का हमें उपयोग कितना करना है, तो पॉइंट फोर एम एल प्रति लीटर पानी, यानी आसान भाषा में अगर किया जाए तो जो किसान भाई टंकी का उपयोग करते हैं, पंद्रह से सोलह लीटर की वो टंकी होती है, उस पंद्रह लीटर की टंकी में इस दवा का छः एम एल मात्र उपयोग करना है। और रसायनों के उपयोग के समय आप ध्यान रखें कि जितनी मात्रा कृषि विभाग या कृषि वैज्ञानिकों के द्वारा बताई जाती है, आप उतनी ही मात्रा का उपयोग करें। कम या ज़्यादा आपके लिए और आपकी वातावरण के लिए नुकसानदायक साबित हो सकती है। उसके बाद हालांकि इमामेक्टिन से इसका कंप्लीट सिक्योर हो जाता है, लेकिन फिर भी अगर कंप्लीट सिक्योर नहीं होता हो और अगर आपके पास ये टेक्निकल अवेलेबल नहीं है तो आप स्क्रीन पे दिए गए ये तीन टेक्निकल या तीन रसायन और हैं जिनका उपयोग आप कर सकते हैं। इनकी भी जो दर है वो टंकी में छः एम एल की है। अगर आपको Immmectin Benzoete नहीं मिलता है तो आप ये दिए गए तीन टेक्निकल भी उपयोग कर सकते हैं। उसके बाद एक टेक्निकल और आता है जिसकी हम बात करें कि ये टेक्निकल कौन सा है, तो एक मिक्सअप में टेक्निकल आता है, उस टेक्निकल का उपयोग भी काफ़ी हद तक देखा गया है कि इसमें बहुत अच्छा साबित हुआ है। Thiomethexsam 12.6% और लैम्डा साइलोहेथ्रिन ये 9.5%, इन दोनों रसायनों का एक केमिकल मिक्सअप आता है, इसका भी आप उपयोग कर सकते हैं। आधा एम एल प्रति लीटर या टंकी में साढ़े सात या आठ एम एल आप उपयोग में ले सकते हैं। अब उसके बाद बात आती है कि किन स्थानों पर या किस अवस्था में हमें रसायनों का उपयोग करना छोड़ देना चाहिए। देखिए, अगर आपकी जो फसल है वो अगर नर मांजर निकलने लग गई है, उसके बाद अगर आप रस, इन रसायनों का उपयोग कर रहे हैं तो वहाँ पे आपका उपयोग कारगर नहीं होगा। तो इसलिए मक्का में दो ऐसी अवस्थाएं हैं जिनमें पहली नर मांजर अगर निकल रही है तो आप इसका उपयोग नहीं कर सकते रसायनों का, और दूसरा अगर आपकी सिल्किंग निकल रही है यानी भुट्टे के जो है वो बाल निकल रहे हैं तो उस अवस्था में भी आप इसका उपयोग नहीं कर सकते। दोनों ही अवस्था में आपको इसका उपयोग नहीं करना है। कुल मिला के अगर सीधी बात कही जाए तो आपको नर मांजर निकलने से पहले पहले इसका उपाय कर लेना चाहिए। अब उसके बाद अगर आप जैविक उपाय की बात करें तो जैविक उपाय भी हम कर सकते हैं, लेकिन ये जैविक उपाय सारे के सारे बुआई की 15 से 20 दिन के बाद अगर आप करते हैं तो कारगर है। अगर भुट्टा आ गया, दाने बन गए, उसके बाद आप जैविक उपचार करते हैं तो कोई भी कारगर नहीं होगा। अब जैविक उपचार क्या कर सकते हैं? पहला सबसे बड़ा बढ़िया और रामबाण नीम का तेल, जो एजाडिरेक्टिन एक्सट्रैक्ट होता है, नीम सीड कर्नेल ऑयल जिसे हम कहते हैं, पंद्रह हज़ार पी पी एम का ये मार्केट में अवेलेबल होता है, पाँच हज़ार का भी होता है, लेकिन पंद्रह हज़ार पी पी एम की राशि की सांद्रता में जो ये केमिकल उपयोग मिलता है मार्केट में, उसका पाँच परसेंट या एक लीटर में पाँच एम एल आप उपयोग में ले सकते हैं। फिर ट्राइकोकार्ड आते हैं, उस ट्राइकोग्रामा स्पीसीज के पचास हज़ार अंडे अगर आप एक एकड़ में लगाते हैं तो ये भी आपके लिए लाभदायक है। उसके बाद अगर हम अगली बात करें तो आप बीटी का उपयोग भी कर सकते हैं। बीटी कौन, तो बीटी जो आता है उसका डेढ़ किलो प्रति हेक्टेयर के हिसाब से आप स्प्रे करते हैं तो वो भी आपका कारगर होता है। फिर आप अगर कवक का उपयोग करते हैं तो मेटाराइजियम और ब्यूवेरिया बेजियाना नाम की दो कवक है जिनका उपयोग दीमक के लिए भी काफ़ी कारगर है और आपके इस Fall Army Worm के लिए भी काफ़ी कारगर सिद्ध हो सकती है। अब इनका क्या उपयोग है, पाँच परसेंट उपयोग में लेना और कब तक लेना है, पहले मैं बता चुका हूँ, पंद्रह से बीस दिन, बुआई के पंद्रह से बीस दिन के तक ही इनका उपयोग आप कर सकते हैं। ये था किसान भाइयों पूरा का पूरा जो वीडियो है Fall Army Worm के बारे में। उम्मीद करता हूँ कि इससे आपको काफ़ी हद तक आसानी होगी, इस इंसेक्ट की जानकारी आपको मिलेगी कि क्या किस तरह का ये इंसेक्ट है, क्या ये करता है और किस तरह से हम इसका प्रबंधन कर सकते हैं। वर्तमान परिप्रेक्ष्य में आप रासायनिक उपचार करें, जैविक उपचार करें, लेकिन जब आप अगली साल या अगली फसल बुआई की तरफ जाएँ तो सारे के सारे उपाय आप प्रबंधन के लिए, ताकि कम से कम आपका नुकसान हो, कम से कम आपको आर्थिक हानि देखनी पड़े। धन्यवाद दोस्तों। और एक आपसे सबसे गुजारिश है, अगर ये वीडियो आप देख रहे हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाइयों तक शेयर कीजिए ताकि इस जो की ये जो कीट है इससे हम आसानी से निपट सकें। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।